Welcome to unsolved mysteries. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम और आप मिलकर बात करने जा रहे हैं साल 2015 में आई southbound movie के बारे में बात करेंगे। वेल, ये एक American anthology horror film है जिसे कुल मिला के चार डायरेक्टर्स ने डायरेक्ट किया है, जिनके नाम हैं Radio Silence David Bruckner, Roxanne Benjamin and Patrick Horvath ने। अगर हम इस मूवी की रेटिंग्स के बारे में बात करें तो आईएमडीबी पर इस मूवी की रेटिंग है 5.9 stars out of 10 and now Rotten Tomato पे it's impressive 18% fresh. तो अब बिना और टाइम वेस्ट किए चलते हैं डायरेक्ट वीडियो के तरफ। तो दोस्तों, मूवी की शुरुआत में हम सभी को दो बहुत ही डरे और घबराए हुए आदमियों को दिखाते हैं जिनके नाम जैक एंड मिच होता है, जिसमें ये दोनों ही एक बहुत ही डरावने से दिखने वाले क्रीचर से भागकर उससे अपनी जान बचा रहे होते हैं, बिकॉज वो क्रीचर बहुत ही अजीबो तरीके से उड़ता हुआ इन्हीं का पीछा कर रहा होता है। लेकिन अब इसी दौरान मिच को ठीक अपने सामने की ओर रोड साइड पर बना हुआ एक कैफे दिखाई देने को मिलता है, तो जिसको यहाँ देखते ही उस क्रीचर से अपनी जान बचाने के लिए ये दोनों सीधा इसी कैफे के अंदर चले जाते हैं, ये एक्सपेक्ट करते हुए कि वह क्रीचर इनको यहाँ पकड़ नहीं पाएगा। तो अब ये दोनों इस कैफे में कुछ देर रुकने के बाद बस इधर से निकल ही रहे होते हैं, तभी वही क्रीचर ठीक जैक के पीछे अचानक से आकर इसको इसकी कार से घिसड़ते हुए बाहर निकाल कर इसके मुंह के अंदर अपना हाथ घुसाकर जैक के मुंह और सर को फाड़ कर इसको बहुत ही बुरी तरीके से मार डालता है। तो अब ठीक पीछे ही खड़ा मिच जैक को इतनी बुरी तरीके से मरते देख ये इस क्रीचर से अपनी जान बचाकर पास के ही एक मोटल में जाकर छुप जाता है। लेकिन इस मोटल के अंदर आते ही मिच को इस कमरे के अंदर एक छोटी सी क्रीपी लड़की दिखाई देने को मिलती है, जो कि बहुत ही बुरी तरीके से चिल्लाते हुए इस मोटल के रूम में चारों तरफ भागते हुए बस मिच का ही नाम चिल्ला चिल्ला कर बस पुकार रही होती है। तो अब इस लड़की की आवाजों को सुनते ही मिच यह अचानक से काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है और अपना सर एक दीवार पे मारकर इसको फोड़कर खुद ही मर जाता है। और अब सिन इसी मोटेल के जस्ट इसके बगल वाले रूम के तरफ ही फोकस करता है, जिसमें इस रूम के अंदर रुकी सैंडी, कीम और ईवा ये तीनों अब इस मोटेल से निकलकर फ्लोरिडा से कैलिफोर्निया की तरफ ही जारी होती हैं। तभी इसी दौरान इनकी वैन का टायर अचानक से फट जाता है। तो इन दैट रीजन यह अपनी इस रोड ट्रिप को आगे कंटिन्यू नहीं कर पा रहे थे। तो इसी बात को नोटिस करते हुए ये तीनों बस इस सुनसान सी जगह पे बैठकर किसी गाड़ी के आने का वेट करते हैं जो कि इनको इस जगह से निकाल सके। तभी इसी दौरान पीछे से एक कार आकर जिसके अंदर एक कपल बैठा हुआ था इन लड़कियों को इस सुनसान जगह पर फंसा हुआ देख इनको अपने साथ अपने घर चलने के लिए कहता है। तो सैंडी, सारा और ईवा ये तीनों इस बात को सुनते ही इस कपल के साथ इनके घर चलने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो अब सीन सीधा इस कपल के घर के तरफ ही फोकस करता है, जिसमें mister and Mrs Johnson Kim, Eva, Sandy को अपने साथ इन तीनों को डिनर करने के लिए इनवाइट करता है। लेकिन अब चौंका देने वाली बात यह थी कि यह कपल इन तीनों को खाने के लिए एक सड़े हुए भेड़िया का मीट खाने के लिए इनको देता है, जो कि सही में दिखने में काफी गंदा दिख रहा था। तो खैर किम और ईवा ये दोनों इस बात को लाइटली लेते हुए बिना कुछ सोचे समझे सीधा इस सड़े हुए मीट को खाना शुरू कर देते हैं। मेन वाइल दूसरी ओर सैंडी ये इस मीट को बिल्कुल भी नहीं खाती। तो खैर अब इन तीनों के डिनर करने के कुछ ही देर के अंदर ही ईवा और किम को अचानक से खून की उल्टियां होना शुरू हो जाती हैं। तो इस मोमेंट से डरते हुए सैंडी ये अपनी फ्रेंड्स की ऐसी कंडीशन को देख उनकी मदद करने के लिए मिस्टर एंड मिसेस जॉनसन के पास जाकर इनसे हेल्प मांगने की कोशिश करती हैं। बट अब शौकीन बात यह थी कि मिस्टर एंड मिसेस जॉनसन ये सैंडी के फ्रेंड्स की हेल्प करने से साफ इनकार कर देते हैं और उल्टा बल्कि सैंडी का एक काइंड ऑफ मजाक उड़ाने लगते हैं। तो आप इस बात को देखते हुए सैंडी ये अपने फ्रेंड्स के पास जाकर इनको इमीडिएटली इस कपल के घर से निकलने के लिए कहती हैं। लेकिन अब दूसरी तरफ ईवा और किम ये दोनों सैंडी के साथ चलने से साफ मना कर देते हैं और बस इतना कहते ही ये दोनों सीधा सो जाते हैं। तो आप इस मोमेंट को देखते हुए सैंडी होपलेस होकर ये भी इन्हीं के बेड के नीचे बैठे बैठे सो जाती हैं। तो अब जैसे ही अचानक से इसकी बीच नींद में आंखें खुलती हैं तो इसको ये रियलाइज होता है कि इसकी फ्रेंड्स ईवा और किम इस पूरे रूम में कहीं पर भी दिखाई देने को नहीं मिलती। तो अब ये उन दोनों को इस घर के अंदर ढूंढने की कोशिश ही कर रही होती है। तो तभी अचानक से इसकी नजर इस रूम की विंडो की तरफ पड़ जाती है, तो जिसमें हम सभी को यह देखने को मिलता है कि वो दोनों मिस्टर एंड मिसेस जॉनसन के साथ जंगल के रास्ते से होते हुए कहीं जा रहे होते हैं। तो इस वियर्ड इंसिडेंट को देखते हुए सैंडी ये उन सभी के पीछे जाकर इस मोमेंट को फिगर आउट करने के लिए उन सभी को फॉलो करने की कोशिश करती हैं। तो तभी इसको थोड़ी दूर चलते ही एक बहुत ही शॉकिंग सीन देखने को मिलता है, तो जिसमें हम सभी ये देख पाते हैं कि मिस्टर एंड मिसेस जॉनसन कुछ लोगों के साथ मिलकर बॉन फायर के पास खड़े होकर स्ट्रेंज कल्ट रिचुअल कर रहे होते हैं, जिसके अंदर ये अपने हाथ को एक नाइफ की मदद से काट कर अपने बहते हुए खून को एक जार में भरकर किम और सिंडी को पिलाने की कोशिश करते हैं। तो अब इसी दौरान सिंडी ये इस मोमेंट को और पास से जाकर देखने की कोशिश ही कर रही होती है, तो इसका पैर नीचे पड़े हुए एक बियर ट्रैप के अंदर फंस जाता है। तो इन दैट रीजन बॉन फायर के पास खड़े वो सभी लोग ये सिंडी की चिल्लाने की आवाज को सुन लेते हैं। तो ईवा और किम झाड़ियों के अंदर से आ रही इन आवाजों को फिगर आउट करने के लिए बस सैंडी के पास ही जारी होती हैं। तो तभी सिंडी ये उन दोनों के आने से पहले ही ये अपना पैर इस बियर ट्रैप से निकालकर इन लोगों से अपनी जान बचाकर बस इधर से भागी रही होती है। तभी कार में बैठा एक आदमी जिसका नाम लुकस था, ये ड्राइविंग करते हुए फोन पर अपनी वाइफ से ही बातें कर रहा होता है। तभी ही ये अनजाने में गलती से किसी इंसान को अपनी कार से ठोक देता है। तो लुकस के डरता हुआ अपनी कार से निकलकर इस ट्रेजिक मोमेंट को फिगर आउट करने के लिए रोड के ठीक बीचों बीच पड़ी हुई एक डेड बॉडी के पास ही जाता है। तो दोस्तों, हम सभी को यह देखने को मिलता है कि लुकस ने जिस इंसान को अभी जस्ट अपनी कार से ठोका था वो और कोई नहीं बल्कि सिंडी ही होती है। तो अब लुकस इस इंसिडेंट से डरते हुए ये सिंडी को उठाकर इसको एक हॉस्पिटल के तरफ लेकर आता है, जिससे कि ये इसको मरने से बचा सके। बट अनफॉर्चुनेटली सिंडी हॉस्पिटल पहुंचने से पहले ही मर चुकी होती है। तो अब ये इस मोमेंट को यहाँ देखते हुए सिंडी की इस डेड बॉडी को इस हॉस्पिटल के अंदर ही छोड़ लुकस अपनी कार लेकर बस इस हॉस्पिटल से निकल जाता है। और अब सिन ठीक इसी हॉस्पिटल के पास बने हुए एक रेस्टोरेंट की तरफ फोकस करता है, जिसमें इस रेस्टोरेंट के अंदर आया हुआ एक कपल ये नॉर्मली यहाँ पर डिनर कर कर बस अपने घर के तरफ ही आया होता है। तो घर में आने के कुछ ही देर के अंदर ही इनको जस्ट अपने घर के बाहर से किसी की बहुत ही भयानक चिल्लाने की आवाज आती है। तो जिम ये इस इंसिडेंट को फिगर आउट करने के लिए अपनी विंडो से बाहर की तरफ झांकने की कोशिश ही करते हैं। तो तभी इनको अपने घर के जस्ट सामने क्रीपी सा मास्क पहना हुआ एक आदमी ठीक सामने खड़ा हुआ दिखाई देता है, जो कि एक्चुअली इन्हीं को घूर रहा होता है। तो अब जिम इस मैटर के बारे में कुछ करने की कोशिश ही करते हैं, तो तभी वही क्रीपी सा मास्क पहना हुआ आदमी वो सीधा इनके घर के मेन गेट को तोड़कर जिम के सर में बेसबॉल बैट से मारकर इनको बहुत ही बुरी तरीके से घायल कर कर इनके पेट के अंदर अब ब्लेड घुसाकर इनको उससे मार डालता है। और अब ये क्रीपी आदमी जिम को मारने के बाद ये एक रुमाल के अंदर कुछ कांच के टुकड़ों को भरकर सीधा जिम की वाइफ, जिनका नाम डिलन था, इनके गले के अंदर इस रुमाल को घुसा देता है, तो जिसके कारण मिस डिलन इस हादसे के दौरान मर जाती हैं। अब इसी दौरान जिम और डिलन की बेटी, जिसका नाम कैट्स था, जो कि इस पूरे हादसे के दौरान इन क्रीपी आदमियों से बचकर एक अलमारी के अंदर डर के मारे छुपी हुई थी, तो तभी इसको अपने डैड और मॉम की बहुत ही जोर से चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है। तो कैट्स इस अलमारी से बाहर निकलकर ये इस इंसिडेंट को फिगर आउट करने के लिए ही जाती है। तो इसको अपने डैड और मॉम जमीन पर बहुत ही बुरी तरीके से मरे हुए दिखाई देने को मिलते हैं। तो अब ये इस मोमेंट को देखकर इस घर से बाहर निकलने की कोशिश ही करती हैं। तभी अचानक से एक आदमी ये सीधा कैट्स के सामने आकर इसके पेट के अंदर एक बड़ी सी मसेटी घुसाकर इसको उससे मार डालता है। अब दोस्तों, हैरान कर देने वाली बात ये थी कि जो ये क्रीपी से मास्क पहने हुए आदमी थे जिन्होंने अभी हैरिसन फैमिली को मारा था, ये और कोई नहीं बल्कि जैक और मिची होते हैं, जिनको हम सभी ने मूवी की शुरुआत में बहुत ही अच्छी तरीके से देखा था। तो बाय the way, अब ये दोनों इस फैमिली को मारने के बाद बस इनके घर से निकल ही रहे होते हैं। तो इसी दौरान इन दोनों को कैट्स की बॉडी के अंदर से एक बहुत ही अजीब सी चीज बाहर आती हुई दिखाई देती है। तो जिसमें हम सभी ये देख पाते हैं कि ये वही क्रीचर होता है जिसको भी हम सभी ने जैक और मिस के साथ इस मूवी की शुरुआत में ही देखा था, जो कि इन दोनों को मारने के लिए इनका पीछा कर रहा होता है। तो खैर अब ये दोनों इस भयानक क्रीचर को अपने सामने देख हैरिसन फैमिली के घर से निकलकर सीधा अपनी कार में घुसकर इस खतरनाक क्रीचर से अपनी जान बचाने की कोशिश करते हैं। और अब ये मूवी ठीक घूमकर वापिस से उसी जगह से शुरू हो जाती है जहाँ से इस फिल्म की स्टार्टिंग हुई थी, जिसमें हमको आगे यह बताया जाएगा कि जैक और मिच के साथ आगे क्या होने वाला है। तो वेल वो इंसिडेंट तो आप सभी बहुत ही अच्छी तरीके से देखते हुए ही आ रहे हैं और बस ये मूवी एक कॉम्प्लिकेटेड वे में ठीक इधर ही एंड हो जाती है। तो वेल दोस्तों यही थी southbound movie की एक्सप्लेनेशन एंड आई होप आपको ये मूवी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये मूवी किसी भी पॉइंट पर अच्छी लगती है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, क्योंकि मैं अपने आने वाली वीडियो में ऐसे ही और मूवीज़ की एक्सप्लेनेशन लेकर आता रहूँगा।